स्टिंग विवाद के बाद भारतीय क्रिकेट टीम के चीफ सेलेक्टर चेतन शर्मा ने दिया इस्तीफा। स्टिंग ऑपरेशन में टीम इंडिया के खिलाड़ियों को कई तरह के खुलासे करने वाले बीसीसीआई के चीफ सेलेक्टर चेतन शर्मा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने ये इस्तीफा बोर्ड सचिव जय शाह को भेज दिया। रिपोर्ट की माने तो जय शाह ने चेतन शर्मा के इस्तीफे को स्वीकार भी कर लिया है। चेतन शर्मा ने जी न्यूज़ द्वारा किए गए स्टिंग ऑपरेशन में विराट कोहली और जसप्रीत बुमराह जैसे खिलाड़ियों पर आक्षेप जताते हुए दिखे हैं। उन्होंने कथित तौर पर कोच राहुल द्रविड़ और विराट कोहली के साथ बातचीत का भी खुलासा किया है। शर्मा ने आरोप लगाया है कि खिलाड़ी 80 से 85 प्रतिशत फिट होने के बावजूद प्रतिस्पर्धी क्रिकेट में जल्द वापसी के लिए इंजेक्शन लेते हैं। भारत के इस पूर्व तेज गेंदबाज ने यह भी आरोप लगाया है कि सितंबर में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी सीरीज़ के लिए बुमराह की वापसी को लेकर उनके और टीम प्रबंधन के बीच मतभेद थे। बुमराह अभी टीम से बाहर है और उनके ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार टेस्ट मैचों की बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी और उसके बाद तीन वनडे मैचों की सीरीज़ में खेलने की संभावना नहीं है। शर्मा ने यह भी आरोप लगाया है कि पूर्व कप्तान विराट कोहली और बीसीसीआई के पूर्व अध्यक्ष सौरव गांगुली के बीच अहम की लड़ाई थी। बीसीसीआई ने हाल ही में चेतन को दूसरी बार चयन समिति का अध्यक्ष बनाया था। इससे पहले उन्हें ऑस्ट्रेलिया में खेले गए टी विश्व कप में भारतीय टीम के लचर प्रदर्शन के बाद हटा दिया गया था।